वीरेंद्र के पिता सेठ सुरेंद्र पाल के घर में खजांची का काम करते थे और अपने बेटे को इंजीनियर बनाना चाहते थे। उन्होंने अपनी पूरी जायदाद सेठ के घर गिरवी रख दी थी। लेकिन सेठ सुरेंद्र पाल बड़े ही धोखेबाज और लालची किस्म के व्यक्ति थे और उन्हें शादी के कई साल के बाद भी औलाद का सुख नहीं मिला था। अचानक हार्ट अटैक से पिता की मृत्यु हो जाने के कारण वीरेंद्र को अपनी पढ़ाई छोड़कर वापस आना पड़ा। एक दिन वीरेंद्र अपनी पत्नी सुलेखा के साथ बात कर रहा था।
सुलेखा, मैं इस गरीबी से बड़ा ही तंग आ गया हूँ। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इससे कैसे निकलें। अभी तो हमारी नई नई शादी हुई है। जल्दी ही हमारी गृहस्थी आगे बढ़ेगी, बच्चे होंगे, अपना खर्चा कैसे चलेगा? जो भी काम करने जाता हूँ उसमें घाटा हो जाता है। मेरी तो किस्मत ही खराब है।
ऐसे हिम्मत हारने से कुछ नहीं होगा। तुमने शहर में जाकर इंजीनियरिंग पढ़ी है। ससुर जी की मृत्यु के कारण तुम्हें आखिरी वर्ष की परीक्षा दिए बिना शहर से गाँव आना पड़ा और तुम अपनी इंजीनियरिंग पूरी नहीं कर पाए। लेकिन तुम्हारे अंदर बुद्धि की कमी थोड़ी ना है। आ, तुम कोई ना कोई ऐसी युक्ति क्यों नहीं निकालते जो सबसे अलग हो?
हाँ सुलेखा, तुम सच कहती हो। पिताजी ने गाँव के सेठ के पास पूरी जायदाद गिरवी रख दी थी ताकि मैं पढ़ाई कर सकूँ। पिताजी की मृत्यु के बाद मैंने सेठ को पैसे भी वापस कर दिए, लेकिन उसने मुझे धोखा दिया और जायदाद वापस नहीं की। मैं बहुत दिनों से इसी के बारे में सोच रहा था। युक्ति तो मैंने निकाल भी ली है, बस कुछ चीजों का इंतजाम करना है। अगर सब कुछ मेरे प्लान के अनुसार हुआ तो हमारी जिंदगी खूबसूरत बन जाएगी और सेठ को उसकी करनी का फल भी मिल जाएगा।
अरे जी, मेरे होते हुए अपने आप को अकेला क्यों समझते हो? मैं तुम्हारी पत्नी हूँ। बोलो, तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हारे लिए तो मैं सेठ जी के घर में चौका बर्तन का काम कर रही हूँ। मैं पैसे का इंतज़ाम कर लूँगी। मेरी शादी में जो पिताजी ने गहने दिए थे ना, मैं उन्हें गिरवी रखकर पैसे ले आऊँगी।
देखो सुलेखा, मेरी योजना की खबर किसी को नहीं होनी चाहिए। तुम मेरे नजदीक आओ, मैं तुम्हें बताता हूं मैंने क्या सोचा है।
धीरे धीरे सुलेखा के कान में अपनी योजना बताने लगा। उसकी बातें सुनकर सुलेखा बड़ी ही प्रसन्न हुई।
देखो, मैं कहती थी ना कि तुम बुद्धिमान हो। <laughs> तुम चिंता नहीं करो, तुम्हें जो जो चीजों की आवश्यकता है वह सब मैं लेकर जल्दी ही आती हूँ और तुम अपनी योजना पर काम शुरू कर दो। तुमने मुझे जो कहा है मैं वैसे ही करूंगी। <laughs> वीरेंद्र ने अपनी इंजीनियरिंग का प्रयोग करके नकली भैंस बनाई थी, जो एक robot के समान अंदर से चलाई जा सकती थी। वह सुलेखा को भैंस के अंदर बैठाकर खुद स्वामी जी के रूप में उसे सेठ के घर लेकर गया। सेठ जी अपनी पत्नी के साथ बैठे हुए बात कर रहे थे कि उन्होंने इतनी मेहनत से जो धन दौलत कमाया है उसका क्या होगा, बिना औलाद के वह जायदाद का क्या करेंगे। तभी सेठ के घर एक स्वामी जी के रूप में वीरेंद्र अपनी बनाई गई भैंस पर बैठकर आया और भैंस के अंदर बैठी सुलेखा मनुष्य की आवाज में बातें कर रही थी।
क्यों री सखी, मुझे पता है तू मुझे यहां क्यों ले आई। तू मुझे बिना कारण तो कहीं ले नहीं जाती। यहां लाने का भी कोई ना कोई कारण जरूर होगा। स्वामी जी, सेठ जी के विवाह को पंद्रह वर्ष हो गए हैं, पर अभी तक संतान का सुख नहीं मिला। मैं आपको यहां इसलिए लाई हूं कि आप अपने आशीर्वाद से उन्हें संतान का सुख प्रदान करें। वारी सखी, तू तो सचमुच बड़ी दयालु है। मैं हिमालय पर बैठा तपस्या कर रहा था और तू मुझे यहां ले आई। लगता है इन्होंने सच्चे मन से प्रार्थना करी है। ठीक है, मैं तुझे यहां छोड़कर जा रहा हूं। तुझे इन्हें जो आशीर्वाद देना है दे दे। आखिर तू है तो मेरी ही शक्ति ना। सेठ जी, आप किस्मत के बड़े धनी हैं। वैसे तो मेरी भैंस मुझे कहीं जाने नहीं देती, पर ना जाने मेरी जादुई भैंस मुझे यहां आपके पास कैसे ले आई। लगता है आपने सच्चे दिल से शिव की भक्ति की है। अब आप इसकी सेवा कीजिए, इसके प्रताप से आपको जल्दी ही संतान की प्राप्ति होगी। याद रखिएगा, मेरी भैंस मनुष्य की भाषा बोलती है और मनुष्य का खाना खाती है और मनुष्य की तरह रहती है। उसे बांधने की जरूरत नहीं है, उसे घर में पूरी स्वतंत्रता दे दीजिएगा। इसके बारे में किसी को मत बताइएगा, वरना भला हम कितने लोगों का भाग्य सुधारेंगे। आप ठहरे दानी, आपकी बात अलग है।
स्वामी जी की बात सुनकर सेठ और सेठानी बहुत खुश हुए। स्वामी जी को नमस्कार करा और भैंस को लेकर अंदर चले गए। सेठ और सेठानी दिन रात भैंस की सेवा करते और उसे तरह तरह के पकवान खिलाते। जादुई भैंस इंसानी आवाज़ में उन्हें रोज कुछ ना कुछ नए पकवान खाने की इच्छा ज़ाहिर करती। सेठानी ने सुलेखा से कोई भी काम करने से मना कर दिया था। भैंस के लिए वह अपने हाथों से बनाकर खिलाती। कमाल की बात यह थी कि वह जितना भी बनाती थी, भैंस अकेले पूरा खा लेती। वह पूरे दिन सेठ के घर रहती और रात में न जाने कहाँ गायब हो जाती। एक दिन भैंस सेठ जी से बोली,
समय आ गया है कि मैं तुम्हें पिता बनने का आशीर्वाद दे दूँ। आप ऐसा करिए, घर का सारा सोना चांदी सब कुछ मेरे चरणों में रख दीजिए। मैं अपनी मंत्र शक्ति से उसे बच्चे में बदलने की कोशिश करूँगी। अगर रुपया पैसा गायब हो गया तो आप कुछ दिनों में उसके बदले पिता बन जाएँगे, वरना इस जन्म में आप पिता नहीं बन पाएँगे।
पिता बनने के लालच में बेचारे सेठ सेठानी ने अपना पूरा रुपया पैसा भैंस के चरणों में रख दिया और खुद आँखें बंद करके बैठ गए। सुलेखा ने जल्दी जल्दी सारा रुपया पैसा भैंस के पेट में बैठे वीरेंद्र को पकड़ा दिया और खुद भी आँख बंद करके बैठ गई। थोड़ी देर में जब सेठ सेठानी ने अपनी आँखें खोली और देखा कि सारा सोना चांदी गायब था तो उन्हें विश्वास हो गया कि वह जल्द ही माता पिता बन जाएँगे। लेकिन उस रात के बाद उन्हें भैंस कभी नज़र नहीं आई। वीरेंद्र और सुलेखा अपनी धन दौलत वापस पाकर बड़े ही खुश हुए और उन्होंने अपना व्यापार शुरू किया और गाँव में खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगे।
कुम्हार ही हैं। हर दिए से एक जैसी ही रोशनी निकलती है। जलते हुए दिए को देखकर कोई यह नहीं बता सकता कि कौन सा दिया अमीर का है और कौन सा गरीब का।
औरत ने समीरा को पैसे देते हुए कहा, बेटी, यह एडवांस रख लो। पढ़े लिखे होने के बावजूद भी न जाने कैसे मेरे मन में अमीर गरीब का भेदभाव आ गया। अ, इसके लिए मुझे माफ़ कर दो। मेरा एक बड़ा बुटीक है जहाँ पर मैं हाथ से बनाई हुई चीज़ों को बेचती हूँ। आज से तुम्हारी बनाई हुई सभी मिट्टी की चीज़ें मेरी बुटीक में बिकेंगी और तुम्हें उनका बढ़िया दाम मिलेगा।
तुमने मेरी आंखें खोल दी हैं। दिए को बनाने वाले हाथों में कोई फर्क नहीं होता। फर्क तो बस हमारे देखने के नजरिए में ही होता है।
दादी और समीरा के सारे दिए बिक चुके थे और उन्हें आगे व्यापार करने के लिए एडवांस भी मिल गया था। उनकी ईमानदारी और सच्चाई ने उनकी diwali को हमेशा हमेशा के लिए रोशन कर दिया था। इस दिन के बाद से उनकी सारी diwali खुशियों से भर गई और वह खुशी-खुशी अपने दिन गुजारने लगे।